नमस्कार साथियों साथियों आज बात करता हूँ मैं FMEA, failure mode effect analysis, PFMEA और DFMEA। DFMEA design failure mode effect analysis होता है और PFMEA process failure effect analysis होता है। तो हम पहले समझते हैं फेलियर्स, फेलियर्स क्या क्या हो सकते हैं। तो इनको फेलियर देखते हैं, जैसे हम बात करें क्रैक है पार्ट हमारा, मोड क्या है, ये किस कारण से आया या इसका कॉज क्या है, इफेक्ट क्या है, your plant, ship to plant, end user, नहीं आपके प्लांट में क्या इफेक्ट डालेगा ये, शिप टू प्लांट जहाँ असेंबल हो रहा है वहाँ क्या इफेक्ट डालेगा, और जहाँ यूज करेगा उस प्रोडक्ट को वहाँ क्या इफेक्ट होगा, यानी जो बाइक बना रहे हैं, कार बना रहे हैं, यूज होगी कार, उस पर इफेक्ट क्या होगा। एनालिसिस का मतलब है इसका हम आरपीएन नंबर कैलकुलेट करते हैं ओल्ड एफएमई में, इसको हम कैलकुलेट करते हैं ओल्ड एफएमई में, ठीक है, ओल्ड एफएमई। और जो न्यू एफएमई है उसमें हम कैलकुलेट करते हैं एपी, एक्शन प्रायोरिटी नंबर, ये हाई, मीडियम, लो, तीन कैटेगरी में डिसाइड करते हैं, इनको हम समझेंगे। तो ये सारी चीजें हम समझते हैं। तो सबसे पहले साथियों मैं बातों बात करूं आपसे, ये हमारी कुछ सर्विसेज हैं। अगर आप ये सर्विस लेना चाहते हैं तो मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं WhatsApp नंबर पे। अगर आप Training लेना चाहते हैं तो ये Training ले सकते हैं, ये Training दी गई है, ठीक है। आइए साथियों बात करते हैं, पहले फेलियर की बात करते हैं, ठीक है। तो फेलियर चेन क्या है ये, तो फेलियर चेन देख पा रहे हैं आप, फेलियर मोड, तो फेलियर मोड से आपके कॉज निकल के आते हैं और जो फेलियर होता है उसी से इफेक्ट्स निकल के आते हैं। तो ये फेलियर चेन है, ये न्यू एफएमई आई है, इसमें इसने बहुत जोर दिया है, मतलब बहुत समझाया है इसके बारे में। तो फेलियर क्या हो सकते हैं आपकी, नॉन कन्फर्मिटी, असंगत कोई होती है आपकी, या फिर या अनजाने में कुछ एक्टिविटी हो जाती है, या अनावश्यक एक्टिविटी हो जाती है, तो ये सारे आपके फेलियर्स हो जाते हैं। नॉन कन्फर्मिटी, पार्ट रिजेक्ट हो गया आपका, जैसे क्रैक है, क्रैक है, रिजेक्ट है, डैमेज हो गया। अच्छा, अब फेलियर इफेक्ट, हम जो फेलियर इफेक्ट की बात करते हैं तो फेलियर इफेक्ट कहाँ का आता है आपका, your plant, ship to plant और एंड यूजर। तो जो आपके फेलियर्स होते हैं, फेलियर क्या क्या हो सकते हैं आपके, इंटरनल कस्टमर, जो आपका इंटरनल कस्टमर है, या नेक्स्ट ऑपरेशन पे, यानी जैसे आप कोई पार्ट बनाया, डाया ओवर साइज हो गया, तो नेक्स्ट ऑपरेशन तो कर नहीं सकते इस पे, या अंडर साइज हो गया, या पार्ट आपका डैमेज हो गया तो नेक्स्ट ऑपरेशन नहीं हो सकता, या एक्सटर्नल कस्टमर, लेटेस्ट आपका कोई ओईएम लेवल हो सकता है या कोई अदर लेवल हो सकता है, जो भी कस्टमर है आपका उस पर क्या इफेक्ट डालेगा वो प्रोडक्ट जहाँ असेंबल होगा, है ना, तो वही इफेक्ट वाला मैंने बात करी थी। तो ये सारे आपके फेलियर्स हो जाते हैं। मोड क्या होता है इसका, मोड क्या है, जैसे लूज ऑफ प्रोसेस, जो आपके प्रोसेस थे वो लूज हो गया, यानी अनस्टेबल ऑपरेशन।
Wrong part installation, wrong part कर दिया और रॉन्ग ऑपरेशंस कर दिया, डर्टी सोर्स, यानी कहने का मतलब है जो भी पार्ट आपका मिस होता है, यानी जो भी आपका फेलियर होता है, जैसे मैंने बात करी क्रैक है, रिजेक्ट पार्ट है, okay part, reject part, good part, bad part, इस टाइप से ये, तो ये सारे आपके फेलियर्स होते हैं आपके जो भी, उसका मोड क्या है, है ना, स्टेबल द मोस्ट। अब इसका कॉज क्या हो सकते हैं, तो जब हम कॉज की बात करते हैं हम, तो कॉज के लिए man machine material four M बहुत इंपॉर्टेंट रखता है इसमें, फोर एम। तो फोर एम में क्या क्या आता है, मैन मशीन मटेरियल और एनवायरमेंट। एनवायरमेंट को इसने बोला है मिलू, जो ए आई जे का जो एफ एम ई है इसने मिलू बोला हुआ है इसको। तो हम मिलू की बात करते हैं। अब इसमें बात करते हैं, इसमें आ जाते हैं हम, इसमें देखते हैं मिलू। तो मैन का क्या है, lack of training, lack of discipline, lack of motivation, attitude, lack of knowledge, lack of skills, skills नहीं है उसकी, रिक्वायर्ड स्किल्स है, ये सारी चीजें। अब ये कौन हो सकते हैं, सेटअप वर्कर हो सकते हैं, मशीन ऑपरेटर हो सकता है, एसोसिएट हो सकते हैं और मटेरियल्स एसोसिएट हो सकते हैं, मेंटेनेंस टेक्नीशियन हो सकते हैं। तो ये आपके वर्कर्स हो सकते हैं मैन में। मैन में कौन कौन आ सकते हैं, setup workers, machine operators, associates, machine associates और मेंटेनेंस टेक्नीशियन होते हैं ना, मशीन टेक्नीशियंस होते हैं, ये सारे हो सकते हैं, ये मैन में आते हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं मशीन की, तो worn out the machine, rotation machine, wearing wear out etcetera, बहुत सारी चीज होती हैं। अब ये मशीनें कौन कौन सी हो सकती हैं आपकी, मशीन की बात करें जैसे तो आपका इंजेक्शन मोल्डिंग है, सीट मेटल है, सीएनसी, बीएमसी, ये सारी मशीनें हो सकती हैं आपकी। इंस्पेक्शन कोई डिवाइस है, फिक्चर्स हैं, ये ये सारे आप मशीन हो सकते हैं, ठीक है। GDC, gravity die casting, high pressure die casting, low pressure die casting, बहुत सारी मशीन हो सकती हैं। तो ये सारी मशीन हैं। तो ये मशीन में क्या हो गया आपका, मशीन बर्न आउट हो चुकी है आपकी, वेयरिंग घिस चुकी है, रोटेशन सही नहीं है, जॉ स्विचर सही काम नहीं कर रहे, तो ये सारे आपके मशीन में आते हैं। अब बात करते हैं मटेरियल में। मटेरियल में micro structures, hardness, mix of part ना, तो ये सारी चीज आपके पार्ट में होते हैं। अब पार्ट में या फिर आपका हो सकते हैं, ये सारी एक्टिविटीज होगी पार्ट की आपकी। मटेरियल्स है ना, एक रॉ मटेरियल हो गया, फिनिश मटेरियल हो गया, वार्स मटेरियल हो गया, ये सारी चीजें। इट इज द ऑपरेशन की बात करते हैं यहाँ पे, हम जो मटेरियल तो ऑपरेशन करते हैं उसकी बात करते हैं। अब आते हैं मेथड। हम मेथड करते कैसे, तो ये सारे कॉजेज हैं इसके कॉज करने के लिए। मेथड क्या होता है, जैसे हम कोई एक्टिविटी करते हैं, क्लैंपिंग कैसे करेंगे, पुअर हैंडलिंग है, जैसे हम कोई एल्युमिनियम का पार्ट है, हम ग्राइंडिंग वाला पार्ट है उसको हम एलॉय की ट्रॉली में रख रहे हैं या हार्ड ट्रॉली में रख रहे हैं, उसमें डैमेज हो रहा है, डेंट हो रहा है, हैंडलिंग प्रॉपर सही नहीं है, ट्रॉली में रखना चाहिए, हम जमीन पर पटक रहे हैं, तो ये सारे हमारे हैंडलिंग होते हैं कुछ एक्टिविटीज। एनवायरमेंट की बात करते हैं तो एनवायरमेंट जो हमें मिलू बोला गया है, तो एनवायरमेंट की हम बात करते हैं, ये एनवायरमेंट जैसे ह्यूमिडिटी हो गई, टेम्परेचर हो गया, लाइटिंग हो गई, प्रॉपर कंटेमिनेशन हो गए आपके प्रोडक्ट में, जो कंटेमिनेशन है, टेम्परेचर है, ह्यूमिडिटी है, लाइट है, बहुत सारी चीजें हैं। तो ऑपरेटर यहाँ पे अनसफिशिएंट वर्क काम करने में करता है, ये चीजें हो सकती हैं। अगर मेटल के लिए आपकी मॉइस्चर हो गया, जैसे कोई केमिकल है मॉइस्चर से खराब होता है, कोई केमिकल मॉइस्चर से रस्ट पकड़ जाता है, कोई केमिकल मॉइस्चर से खराब हो जाता है, इस टाइप से कुछ केमिकल को नमी चाहिए, कुछ केमिकल को टेम्परेचर चाहिए, कुछ केमिकल को हमें कूलिंग एरिया में रखना पड़ता है। ये सारी चीजें आपके एनवायरनमेंट में इफेक्ट आता है। अदर होते हैं normal wear and tear, power cut, normal wear and tear, और ये आपके मेजरमेंट वेरिएशंस। तो ये सारे हमने बात करी थी फोर एम। तो मेन आपके ये फोर एम होते हैं, हम फोर एम मैन माना जाता है, ठीक है। तो इसकी बात करते हैं, ये सारे आपके होते हैं कॉजेस, फेलियर कॉजेस। तो हमने ये सारी एक्टिविटी पढ़ी आपकी ये एफएमई की, ठीक है। तो जो एफएमई हमारी बात करी थी फ़र्स्ट एडिशन AIAG जो इशू हुआ था जून 2019 में, उसकी बात कर रहे थे हम, ठीक है। तो ये हमारी Training थी, आपने देखी ली थी। अब हम बात करते हैं आगे। आगे क्या होता है, जैसे मैंने बात करी system FMEA, design FMEA, process FMEA और मशीन FMEA. तो सबसे इंपॉर्टेंट होती है हमारी प्रोसेस FMEA, ठीक है। आगे बात करते हैं जो मेजर चेंजेज हैं जो AIAG के, क्या चेंजेज हैं। सेवन स्टेप अप्रोच में बात करता है ये, और totally revise severity occurrence detection table. तो जिसकी हम सेवरिटी अकरेंस टेबल की बात करते हैं, सेवरिटी अकरेंस टेबल की बात करें तो ये पूरी रिवाइज हो चुकी है ये टेबल्स। ये टेबल पहले ओल्ड की देखें तो ये ओल्ड की टेबल थी, ये न्यू है, तो इस टाइप से पूरी रिवाइज हो चुकी है टेबल। ये ये पूरी बात करता है तो ये रिवाइज हो चुकी है ये टेबल, ठीक है, ये टेबल रिवाइज हो चुकी है। अगली बात करता है, पहले हम बात करते थे हम आरपीएन नंबर की, अब बात करता है ये एपी एक्शन प्रायोरिटी नंबर, इसको समझते हैं, और कॉलम की बात करता है। और इसमें जो हम पीएफडी पहले हम अलग से बना सकते बनाते थे, अब इसमें से इंक्रीज कर दिया है, इसी में पार्ट जोड़ दिया है पीएफडी का। फोर एम अप्रोच में बात करता है। तो ये सारे कुछ चेंजेज हुए हैं। तो हम पहले समझते हैं सेवन स्टेप अप्रोच क्या होता है। सेवन स्टेप अप्रोच होता है जिसमें हम बात करते हैं नंबर एक सेक्शंस, नंबर दो पहला सेक्शन क्या है सिस्टम एनालिसिस, हम सिस्टम एनालिसिस करते हैं। दूसरा सेक्शन है failure analysis and risk mitigations, और तीसरा सेक्शन है रिस्क कम्युनिकेशन। तो जो पहले सेक्शन में तीन स्टेप आते हैं, planning and preparation, structure analysis और फंक्शन एनालिसिस, ये पहले स्टेप में आते हैं। उसके बाद जो सेकंड स्टेप है इसमें आता है फेलियर एनालिसिस, रिस्क एनालिसिस और ऑप्टिमाइजेशंस, ये सारे आपके आते हैं सेक्शन टू में। और सेक्शन थ्री में आता है स्टेप रिजल्ट एंड डॉक्यूमेंटेशन। तो जो भी आपने रिजल्ट और डॉक्यूमेंटेशन बनाए वो सारे आपको इसमें सबमिट करने पड़ते हैं।
ये सारी एक्टिविटी थी। अब जैसे हम बात करते हैं हम आरपीएन नंबर की, तो पहले हम आरपीएन नंबर कैलकुलेट करते थे, जैसे सेवरिटी हमारी है दो, ठीक है, अकरेंस है तीन और डिटेक्शन है हमारा दो। तो अगर इसको हम मल्टीप्लाई करते थे और आरपीएन नंबर निकालते थे, R P N equal to हो जाएगा तो छह और बारह, बारह आरपीएन हो जाएगा हमारा ये, ठीक है। अगर हम दूसरा मानते हैं, दूसरा लेते हैं, अगर पांच छह तीन तो नब्बे हो जाएगा, ठीक है, आरपीएन नब्बे हो रहे हैं इसके। इस टाइप से आपको ये लिखना है, कैलकुलेट करना है। अब अगर सेवरिटी आपकी दो है, अकरेंस तीन है और दो है, तो ये क्या रहेगा, लो रहेगा, इसमें ऐसे आएगा। अगर आपकी सेवरिटी, ये सेवरिटी, अकरेंस और डिटेक्शंस, और ये आपका हो गया एपी नंबर, हम इसकी बात करते हैं हम, ठीक है, लो रहेगा। अभी मैं दिखाता हूं कैसे रहेगा, पांच छह और तीन, तो ये भी क्या रहेगा आपका, देखो आइए तो एग्जांपल दिखाते हैं आपको। जैसे ये लिया आपने, इसकी टेबल होती है ये देखने की, एक्सेल प्रायोरिटी नंबर देखने के लिए। तो आपने यहाँ पे देखा कि सेवरिटी कितनी थी आपकी, ठीक है, तो ये देख पा रहे हैं आप इसका, ठीक है, देख लिया, पांच छह तीन, पांच किसमें आएगा, पांच इसमें आएगा, चार से पांच इसमें आ गया। उसके बाद अकरेंस छह है, छह इसमें आ गया, और डिटेक्शन तीन है, डिटेक्शन तीन, तीन आपका इसमें आ गया, यानी एम है इसमें। तो आप इसी प्रकार से मैं क्लास कराता हूं और आपको समझाता हूं सेवरिटी अकरेंस डिटेक्शंस। अगर हम सेवरिटी अकरेंस डिटेक्शन की बात कर रहे हैं तो ये सेवरिटी नंबर डिटेक्शन कैसे देते हैं, तो ये नंबर्स होते हैं यहाँ पर, ये ये नंबर हम समझ के पढ़ के इसमें से देते हैं, ये सेवरिटी अकरेंस और डिटेक्शंस नंबर। अच्छा, अब इसका जो एक्सेल में फॉर्मेट फॉर्मेट होता है वो कैसे फिल करते हैं वो एक बार जरा बता देता हूं आपको मैं। ये आपका फर्स्ट स्टेप होता है, इसको हम स्कोप डेफिनेशंस बोलते हैं इसको। तो इसमें से आपकी पूरा कंपनी डिटेल्स होती है, स्टेप होता है, ये होता है सारा, ये फिल करते हैं ऊपर ये। उसके बाद आपका यहाँ पर आता है कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट्स, हम जो जो भी कुछ चेंजेस करते हैं या इसको कैसे बना रहे हैं वो सारी एक्टिविटी क्या है, तो वो यहाँ पे पहला स्टेप आएगा। फिर आएगा आपका प्रोसेस, आइटम, सिस्टम, सब सिस्टम या कंपोनेंट या एलिमेंट लेवल। आपका सिस्टम है, कंपोनेंट है, लेवल क्या लेवल है आपका, आप क्या बना रहे हैं। तो जैसे हम बात करें सॉफ्ट बना रहे हैं हम, सॉफ्ट का कंपोनेंट है, तो इस टाइप से सिस्टम, सब सिस्टम और कंपोनेंट्स ये आपके होते हैं। तो हम इसकी अगर बात करें सिस्टम या कंपोनेंट लेवल। इसको कैसे समझते हैं, एक एग्जांपल बताता हूं आपको मैं। देखिए सिस्टम, सब सिस्टम, कंपोनेंट लेवल की बात करते हैं हम अभी, देखते हैं अभी। देखो ये क्या सिस्टम, कंप्लीट कार आपका सिस्टम है, sub system braking system, steering system या इंजन सिस्टम, जो भी आपके सब असेंबल है वो सिस्टम है आपका। और जो आपका कंपोनेंट्स लेवल है, आपका कंपोनेंट्स लेवल आपका जो चाइल्ड पार्ट, जैसे पिस्टन हो गई, रिंग हो गई, क्रैंकशाफ्ट हो गए, है ना, पिन हो गई, बुश हो गए, ये सारे आपके कंपोनेंट लेवल में आ जाते हैं। तो जहां पे वो जो बना रहे हैं उसका नाम आ जाएगा। उसके बाद प्रोसेस स्टेप, प्रोसेस क्या है, प्रोसेस स्टेप होते हैं जैसे ऑपरेशन वन है, ऑपरेशन टू, ऑपरेशन थ्री। जैसे हमने पहले टर्निंग किया, इंस्पेक्शन किया, पैकिंग किया, फिर डिस्पैच किया, ये हमारे ऑपरेशन हो गए। इसी प्रकार से आपका यहाँ पर आता है, जैसे हम बात करें प्रोसेस एलिमेंट्स, यानी ग्राइंड टर्निंग करने के लिए हमें क्या क्या जरूरत पड़ेगी, मशीन की जरूरत पड़ेगी, ऑपरेटर जरूरत पड़ेगी, कूलेंट की जरूरत पड़ेगी, टूल की जरूरत पड़ेगी। जी हमारे मैन मशीन मटेरियल मेथड आ गए, यानी कि हम प्रोसेस वर्क एलिमेंट्स आ गए हमारे ये। अब इसका लिंकेज इससे आएगा, इस कलर से, इसका हम शाफ्ट बना रहे हैं तो शाफ्ट हमारा पार्ट ओडी पार्ट आना चाहिए यहाँ पर इस टाइप से। तो ये आपके सेकंड स्टेप हो जाएगा, ये आपके वर्क एलिमेंट्स हो जाएंगे। इसका इफेक्ट कहाँ कहाँ रहेगा, तो ये सारी एक्टिविटी हमारी चलती है ये। तो इस टाइप से हमारी एक्टिविटी सारी चलती है। तो ये आप देख पा रहे हैं पूरी एक्टिविटी ये आपने देखा, यही हमारी Training में चलता है ये पूरा। तो ये सब सिखाता हूं मैं। तो साथियों अगर आप ये Training लेना चाहते हैं तो मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, ये हमारा WhatsApp नंबर दिया हुआ है, इससे पूरी डिटेल में समझने के लिए कर सकते हैं। Okay, thank you very much.